जिस अवस्था में आप आए थे, मुझसे कांटेक्ट किया था, अगर आज की उसको तुलना करें तो उससे पहले से ओवरकम कर चुके हो कहीं हद तक।
हाँ हाँ हाँ। हाँ, ओवरकम कर चुका हूँ, काफी कर चुका हूँ। हम्म,
हाँ, तो ये जान के तो बहुत खुशी हुई, लेकिन एक मेरा लास्ट टाइम जैसे क्वेश्चन था, मैं पूछ रहा था कि आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई नहीं हुई, मतलब जैसे आप बोल रहे हो कि अब सांसारिक चीजों में आपका मन बहुत कम लग रहा है, तो उ- उसका क्या रीजन है?
हाँ हाँ हाँ।
मुझे तो मालूम है, लेकिन मैं ऑडियंस जो है जो हमसे जुड़ी हुई है वो चाहता हूँ कि वो जाने, वो सीखे,
हम्म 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 हम्म। यही है कि एक्चुअल में अब क्या होता है कि एक लेटर एज में आके ऐसा झटका लगना या किसी बड़े का चले जाना जिसके साथ इतनी अटैचमेंट हो, तो आदमी वही चाहता है कि मैं किसी ना किसी तरीके एक बार उनसे किसी ना किसी तरीके से मिलूं, उनसे बात करूं, क्या करूं।
तो उनके साथ में शेयर। हम्म।
तो ये मेरे दिमाग में बड़ा था, तो मैं मतलब कि एकदम से ही वीडियोस देखनी शुरू कर दी, स्पिरिचुअलिटी क्या है, कैसे होता है, आत्मा क्या है, सियोल क्या है।
हम्म।
अब सियोल के बारे में मैं जानना चाहता हूँ, ये शरीर तो यहाँ रह जाता है, लेकिन अब सियोल टू सियोल मिल सकते हैं कि नहीं मिल सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये कुछ चीजें हैं इसके मतलब कि मेरे को आ, मतलब कि धकेला इसमें स्पिरिचुअलिटी में, वो मेरे को अब अच्छा भी लगने लग पड़ा है।
हाँ।
लेकिन ये है कि सर्वाइवल के लिए भी कुछ अपने लाइफ में रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, वो भी करनी पड़ेंगी। लेकिन यही है कि आ, मतलब कि अवेकनिंग अभी मेरी आ, मेरे को पता नहीं हुई कि नहीं हुई, लेकिन मेरा एक साइन है कि मैं चल पड़ा हूँ उस रास्ते पे। अब आगे कितना जाता हूँ ये उसके ऊपर डिपेंड है।
हाँ, कहने का मतलब है कि लाइक अगर आपको सांसारिक चीजों से थोड़ा महत्व आपका या उनकी उनकी तरफ इम्पोर्टेंस है, तो that means कि आपका रास्ता खुल गया है, ये तो क्लियरली है।
हम्म हम्म,
और जैसा आप बताते हो कि आप हमेशा स्पिरिचुअलिटी के बारे में सोचते रहते हो, इसी तरह के कार्यक्रम देखते रहते हो, लोगों के साथ में जुड़ना कम कर दिया होगा, अकेला रहना पसंद ज्यादा हो गया होगा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म, हाँ बिल्कुल अकेला रहना।
और आ,
और लोग तो थोड़ा वो भी कहने लग पड़े कि यार लगता है पागल हो गया, या मतलब कि वैसे है दिमाग खराब हो गया ज्यादा इसका।
हम्म।
तो मैं जैसे मतलब कि जो मैं मतलब काम पहले नहीं करता था, वो अब देखते हैं कि हाँ यार मेरा मिलना जुलना कम है बाहर, मेरा भी मतलब कि लोगों से मेरे को इतनी वो कहते हैं जैसे पहले खुशी मिलती थी मिल के या जो भी है, वो भी मैं उतना नहीं मतलब कि अब रह पाता।
हाँ। हम्म।
मेरा बस वही है कि मैं किसी ना किसी तरीके से किसी ना किसी तरीके से इसमें मतलब कि यही स्पिरिचुअलिटी में ही मतलब रहूँ उसमें, ये है।
हम्म। हाँ।
अब ये अवे अब ये अवेकनिंग है या क्या है या I don't know. हाँ
नहीं नहीं, ये अवेकनिंग के साइन है। मैं इंस्टाग्राम पर पोस्ट डालता रहता हूँ, आप इंस्टाग्राम पर नहीं है, तो उसमें मैंने समझाया था कि जब भी किसी की अवेकनिंग होनी होगी ना, तो उसको बहुत सारी चीजों से आ, ध्यान कट जाएगा, पूरा मन भट जाएगा वहां से कि आप भटकने लगोगे।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
लाइक आप जैसे पैसा है, प्रॉपर्टी है, रिलेशनशिप है, कोई व्यक्ति।
हम्म। हाँ हाँ, नथिंग मेरे लिए अब कुछ नहीं लगता मेरे को, ये पैसा वैसा सब बेकार की चीजें लगती हैं।
हाँ।
इवन चलो मैं बात भी किसी से कम करता हूँ, घर वालों से भी इवन मेरा मतलब कट गया काफी करने का।
हाँ। यस।
तो लेकिन वो है,
बोलते ना कि आ, आदमी बैराग में पड़ जाता है कि बस खुद में चिंतन रखता है कि मेरे साथ में क्या हो रहा है, ये संसार क्यों चलता है, जीवन का क्या मकसद है, इस तरह की सारी भावनाएं आने लगती हैं।
हाँ हाँ बस बस। हाँ ये क्या, बस बस बस। क्या मकसद, क्या करने के आए हैं हम सब ये यहाँ पे? आफ्टर ऑल जब इतना है, इतना दुख है यहाँ पे, तो फिर क्या करने आता है बंदा यहाँ पे?
हाँ,
खाली ये पैसा कमा लिया, ये वो कर लिया, ये कर लिया, ऐसे कर लिया, तो हमारे लिए तो कुछ है ही नहीं।
वही। हम्म। हाँ, तो कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं, पाजी आप लाइन पर रहिएगा, आपसे भी बात मैं करता रहूंगा, बीच बीच में क्वेश्चंस लूंगा।
हाँ हाँ बिल्कुल।
आप सब मेरी फैमिली हो, पूरा जितने भी लोग मुझसे जुड़े हुए हो तो सब मेरे लिए इंपॉर्टेंट्स हैं।
हाँ जी।
सिप्रा जी आपने लिखा था पहले, मैं आपका क्वेश्चन बीच में रोक दिया था क्योंकि दीप्ति आ गई थी। Sir, I lost my mother due to COVID second wave, she is just forty three, my mother is my whole life. जीना जिंदगी जीना सजा हो गया सर, क्या करूं, प्लीज रिप्लाई। बिल्कुल रिप्लाई करूंगा, आप चिंता मत करो। देखिए, <clears throat> जिंदगी जीना सजा सिर्फ आपका अटैचमेंट कर रहा है, आपका भौतिक मन कर रहा है, जो मैं बोलता हूँ हमेशा। जैसे पाजी हैं, दीप्ति हैं, ऐसे बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, तो मैं चाहता हूं कि अगर पॉसिबल है, आपके पास में थोड़ा टाइम है तो प्लीज़ एक बार कंसल्टेंट लीजिए, मेरे थ्रू लीजिए, या मेरे जैसा और भी कोई लोग हैं, कोई और दूसरी संस्था चला रहे हैं जो स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी का काम करते हैं, तो उनसे बात कीजिए, तो आपको सही मार्गदर्शन दिखाएंगे। अगर वो सच में कुछ करना चाहते हैं तो बिल्कुल आपकी हेल्प करेंगे। तो जिससे क्या होगा कि आपकी, जैसा आप लिख रहे हो ना, जिंदगी जीना सजा हो गया, वो ऐसा नहीं लगेगा आपको, आपको एक पाथ मिलेगा, पाथ मिलके उस पर चलेंगे तो आपको एक रास्ता मिल जाएगा जिंदगी का कि आगे हमें किस रास्ते पर चलना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपकी मम्मी चले गई तो सब कुछ चला गया। देखिए, आपकी मम्मी सिर्फ एक क्या थी, एक मीडियम थी जिनकी वजह से आप यहाँ आई हो, उनकी कोख से, बट आपके अंदर जो था वो आज भी है। आपके अंदर एक सोल थी, वो आज भी है, और जब तक आप यहाँ पे हो तब भी रहेगी। और जब इस बॉडी को आप छोड़ देंगे तो फिर आप अपने एक असली रूप में आ जाओगे, जिसको हम सोल का नाम जानते हैं। तो ऐसा मत समझिए कि आपकी जिंदगी सजा हो गई है, ऐसा कुछ हो गया। तो मैं चाहूंगा, सजेस्ट करूंगा कि आप पर्सनल कंसल्टेंट ले लीजिए, जिससे भी आपको सही लगे। इसके बाद में और भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, शालिनी जी कुछ पूछ रही हैं। Sir, I lost my younger brother in April this year. Since then I am very very much depressed, not feeling to live any more. मुझे हमेशा लगता है कि सब मेरी गलती की वजह से हुआ है। सृष्टि जी, वही अभी मैं उनको भी वही बोल रहा था कि आ, हमें ऐसा लगता है कि ऐसा हो रहा है कि हमारी वजह से होगा या अब वो कैसे होंगे, इसी तरह के if and but वाले क्वेश्चंस हमें हमेशा आते रहेंगे। बट थिंग is that कि हकीकत ऐसा नहीं है। हमें अगर छह लोगों के बारे में सोचना चाहिए तो हमें छह शरीर मिलेंगे, ये आप कंफर्मेशन है।
तो परमेश्वर क्या चाहता है कि अगर आप किसी के हेल्प कर सकते हो तो कर दीजिए, अगर आप किसी के हेल्प नहीं कर पा रहे हो तो उसमें आपकी गलती नहीं है। अगर हेल्प करनी ही होगी और आप नहीं कर पा रहे हो तो वो ऊपर बैठा है, वो बिल्कुल आपका तिनके का सहारा बनेगा, किसी भी फॉर्म में बने, चाहे आपके अंदर बन आपके अंदर आके बने, चाहे दूसरे के अंदर आके बने, लेकिन बनेगा जरूर। लेकिन स्टिल अगर कुछ भी किसी की हेल्प नहीं मिल पा रही है तो उसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है। वो जो होना है वो होकर रहेगा, वो विधि का विधान है, वो सृष्टि इसी हिसाब से चलती है। हाँ, जब हम किसी अपने पर्सनल को खोते हैं तो हमें बिल्कुल बुरा लगता है, ये फैक्ट है और ये वेरी नेचुरल है, इसमें कुछ भी वो गलत नहीं है। बस मैं ये चाहता हूँ कि इसमें आप ये ना समझो, रिग्रेट ना करें, गिल्ट में ना रहें कि आपकी वजह से हुआ है, आपकी ऐसी कोई भी गलती नहीं है। ये अक्सर ऐसा होकर रहेगा ही। इसके पीछे क्या थ्योरी है, मैंने जो भी मुझसे पर्सनली मुझसे बात करते हैं, अपॉइंटमेंट लेते हैं, उनको मैं बताता हूँ, बट मैं इस सेशन में इतना डिटेलाइट करके नहीं बता सकता क्योंकि दूसरे लोगों को भी मुझे टाइम देना है। तो मैं आपसे भी कहूँगा, if you want to talk to me और सेम एज मी दूसरे पर्सन से आप बात करना चाहते हो तो प्लीज गो हेड, उनसे कंसल्टेंट लीजिए और बात कीजिए और आप अपनी स्पिरिचुअल अवेकनिंग का जो भी पर्पज है उसको आगे के लिए खोजने की कोशिश कीजिए। उससे मैं आपको ये पता लगेगा कि मैं जो सोच रही थी, जो रिग्रेट कर रही थी, मैं तो पागल थी, हकीकत तो ये है। अभी आप जो बातें लिखते हो ना कि जीने का मन नहीं कर रहा, आप छह महीने एक साल के बाद में, या कहूँ कि दो साल के बाद में आप हंसोगे अपनी नई बातों पे।